नमस्कार दोस्तों, dosathitv चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आइए आज बात करते हैं do tarike se kamana sikho इस विषय पर। वो कौन-कौन से दो तरीके हैं जिससे आप कमा सकते हो और वो कौन-कौन से तरीके हैं जिनके कारण आप कितना धन कमा सकते हो और कैसे कमा सकते हो, कब तक कमा सकते हो, इस विषय में संपूर्ण जानकारी आज को इस वीडियो में आपको मिलेगी। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना बहुत ज़रूरी है। देखिए मित्रों, कमाना बहुत ज़रूरी होता है। कमाने का मतलब मेरा धन कमाने से मतलब है, पैसा कमाने से मतलब है, रुपया कमाने से मतलब है, या यूँ कह सकते हैं how to earn money. यदि आप इंग्लिश में समझते हो तो मैं कहना चाहूँगा धन कैसे कमाएँ, आज इस विषय पर चर्चा होगी। देखिए दोस्तों, धन कमाने के दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका होता है एक्टिव रूप से और दूसरा तरीका हो, तरीका होता है पैसिव रूप से। एक्टिव रूप से जब आप धन कमाते हैं या पैसा कमाते हैं तो उसमें आपको अपने शरीर से काम करना पड़ता है, अपने दिमाग से काम करना पड़ता है और मेहनत करनी पड़ती है। मगर दूसरा तरीका जो पैसिव तरीका बताता हूँ, वो तरीका अलग तरीके का तरीका है। तो आइए पहले तरीके से बात कर लेते हैं, जिसको एक्टिव तरीके से धन कमाना कह सकते हैं। एक्टिव तरीके से धन कमाने का मतलब है आप या तो किसी सर्विस करते हैं अथवा कोई बिजनेस करते हैं और उसमें आठ घंटे, दो घंटे, दस घंटे जितनी मेहनत करेंगे उस हिसाब से आपको धन मिलेगा। और वो धन आप कैसे कमा सकते हैं उसका तरीका मैंने बता ही दिया आपको। आप बिजनेस से कमा सकते हैं अथवा किसी नौकरी से या किसी और तरीके से कमाना चाहते हैं तो वो बात अलग है। कितना कमाते हैं इसके बारे में भी आप जितनी मेहनत करेंगे उतना कमा पाएंगे। देखिए सज्जनों, मिलता वही है जो आप मेहनत करते हो और उस मेहनत का ही रिटर्न आपको मिलता है। अब कितना कमा सकते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब बात आती है कब तक कमा सकते हैं। दोस्तों, कब तक कमाने का मतलब है सर्विस आप तब तक कमाएंगे सर्विस में जब तक आप सर्विस में रहते हैं। यदि प्राइवेट सर्विस आप करते हैं तो उसमें आप तब तक ही धन कमा पाते हैं जब तक आप उस सर्विस में रहते हैं। यदि गवर्नमेंट सर्विस में आप रहते हैं तो तब तक ही आप पैसा कमा सकते हैं जब तक आपकी सर्विस रहती है। सर्विस पूरी होने के बाद में आपको पेंशन के बतौर कुछ मिल सकता है, बाकी आप लगातार नहीं कमा सकते।
ये एक तरीका हुआ active income कमाने का कि वो कैसे कमा सकते हैं, कितना कमा सकते हैं और कब तक कमा सकते हैं। अब बात आती है पैसिव तरीके से कमाने की। जी हाँ दोस्तों, पैसिव तरीके से कमाने का तरीका बहुत ही शानदार तरीका है। यदि ये तरीका आप सीख लेते हैं तो आप अपने जीवन में बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। पैसिव तरीके से आपको कमाई करना सीखने के लिए आपको बहुत सी बातों पर निर्भर होना पड़ता है और उन बातों को निर्भर होने के साथ साथ आपको बहुत कुछ करना पड़ता है। यदि आप पैसिव तरीके से इनकम करना चाहते हैं तो एक बार आप कर लेंगे, उसके बाद में उस काम को करने के बाद में आप यदि उस काम को रात और दिन नहीं संभालेंगे तो भी आपका passive income चलता रहता है। जैसे मान लीजिए आपने अच्छा पैसा कमा लिया और अच्छा पैसा कमाने के बाद में उसको बैंक में एफडी के बतौर अथवा किसी को इंटरेस्ट पर दे दिया तो ये passive income हो गई, यानी आपका कमाया हुआ धन है उससे ही पैसा कमाना, या यूँ कह सकते हैं पैसे से पैसा कमाना, तो ये passive income हो गई। इसमें आपको बहुत कुछ करना नहीं होता, बस एक बार कमा दिया और उसको सेट कर दिया, यानी बैंक में एफडी करवा दिया आपने, वो आपकी passive income कहलाएगी। आप सो रहे होंगे तो भी आपका कमाई चलती रहेगी। आपने किसी को इंटरेस्ट पे दे दिया और वो पैसा आपका कमा के दे देगा, ये आपकी passive income हो गई। अब दूसरी, दूसरा तरीका passive income कमाने का, passive income कमाने का दूसरा तरीका हो सकता है, जैसे आपने कोई अपने घर के अलावा कोई मकान बना लिया, रूम बना लिया, घर में भी एक्स्ट्रा रूम बना लिए और उनको किराए पर लगा देते हैं, तो वो passive income कहलाएगी आपकी। ये इनकम आपकी आप सोते रहेंगे तो भी चलेगी, क्योंकि मान लीजिए आपने किसी मकान को किराए पर दे दिया पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से, तो वो रात और दिन चलता रहेगा। आपके जागते रहने पर भी चलेगा, आपके सोते रहने पर भी चलेगा। आप कुछ नहीं करेंगे तो भी किराया दे आपका मंथली आना है और वो लगातार आते रहेगा। ये है passive income. अब बात आती है कि passive income कैसे करें। ये तो मैंने बता ही दिया आपको, ये दो तरीके तो बता ही दिए, और बहुत से तरीके हैं। उन तरीकों को बताने के लिए आप मेरी चैनल do Sathi TV को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए और आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप समझते रहेंगे कि passive income कैसे की जाती है, कितनी हो सकती है और कब तक हो सकती है। वीडियो पसंद आता है सारे दोस्तों में शेयर कीजिएगा, क्योंकि जिस वीडियो की आपको ज़रूरत है आपके सारे दोस्तों को ज़रूरत हो सकती है। ये वीडियो आप पिता हैं तो अपने पुत्र को भेज सकते हैं, पुत्र हैं तो पिता को भेज सकते हैं, पति हैं तो पत्नी को भेज सकते हैं और पत्नी है तो पति को भेज सकते हैं। मेरा कहने का मतलब है सारे फैमिली मेम्बर्स में से ये वीडियो आप भेज सकते हैं और एक दूसरे को सेंड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो में कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके बारे में कमेंट ज़रूर कीजिए और ये भी कमेंट कीजिए कि क्या आप passive income कर रहे हैं, क्या आप active income कर रहे हैं अथवा आप दोनों इनकम कर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री कृष्णा।